राधे राधे मेरे पहरे भाईयों बहनों माताओं वावन हों संस्कार की बाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों मैं आपको अपनी वीडियो में बताने जा रही हूं कि साल के आखीरी सुरे ग्रहन के समय गरवदी महिलाएं क्या काम ना करें बंधों आप सभी चानते हैं कि 25 अक्तूबर मंगलवार को सुरे ग्रहन लगने जा रहा है जो कि इस पार बहुत भारी ग्रहन होगा और जिसकी कुल अबधी चार घंटे होगी जिसका सूतक काल रात को दो बजगर 29 मिनट पर प्रारम हो जाएगा और सुरे ग्रहन दो पहर 2 बजगर 29 मिनट पर प्रारम होगा क्योंकि कहा जाता है कि सूतक काल ग्रहन के समय से 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है बंधों और ये ग्रहन शाम को 6 बजगर 30 मिनट तक रहेगा बंधों ऐसे में गरपती महिलाओं को बहुत सी साबधानिया बतने पड़ती है अब मैं आपको 5 साबधानिया बताने जा रही हूँ क्योंकि गरपती महिला इन साबधानियों का प्रयोग नहीं करती तो उनके पेट में जो बच्चा होता है उस पर उस ग्रहन का दुश प्रभाव पड़ जाता है इसलिए गरवती महिलाओं को इन साफधानियों को अवश्य प्रयोग में लाना चाहिए बंधों सुरे ग्रहन के समय गरवती महिलाओं को घर से बाहर बिलकुल भी नहीं निकलना चाहिए क्योंकि इस समय निकलने वाली हानिक कारकिने गरव में पल रहे बच्चे को बहुत नुक्सान पहुंचा सकती है सुरे ग्रहन के समय महिलाओं को किसी भी प्रकार की नुकीली वस्तों का प्रयोग नहीं करना चाहिए ऐसा माना जाता है यदि गरवती महिलाएं ऐसा करती है तो बच्चे आपंग या फिर किसी अंग से विक्रित पैदा हो सकते हैं सुरे ग्रहन के समय गरापती महिलाओं को किसी परकार की कढ़ाई और सिलाई का काम नहीं करना चाहिए अर्थाथ उन्हें सुई का प्रयोग नहीं करना चाहिए ना ही कैंची का प्रयोग करना चाहिए और ना ही चाकू का प्रयोग करना चाहिए ऐसा करने पर बच्चे और मां दोनों की सिहत के लिए नुकसान दे हो सकता है हो सके तो ग्रहन के समय गरवती महिलाओं को रामायन या फिर किसी अन्य ग्रंथ को पढ़ना चाहिए ग्रहन के समय गरवती महिलाओं को सब्ची काटने या फिर किसी अन्य यंत्र का प्रयोग भी नहीं करना चाहिए यह भी थीक नहीं माना जाता बंधों सुरे ग्रहन के समय गरवती महिला को अपनी चोटी भी नहीं गूथनी चाहिए ना ही कुछ भी खाना और पीना चाहिए गरवती महिला या तो ग्रहन के समय सीधे लेट चाहे और रभू सुमिरन करती रहे और या फिर आलती पालती मार कर बैट चाहे और अपनी गोद में एक सुखा नादियल रखे और रामायन जी का पाट करें जब तक ग्रहन का समय रहे उतना समय पूरा इसी प्रकार से रामायन पढ़ती रहे और जब ग्रहन का समय बीच जाए तब नहाए और उस नारियल को बहते पानी में छोड़ दें ऐसे करने से आपकी और आपके बच्चे की रक्षा होगी बंधों एक बात और गरपती महिला को रहन के समय कोई कुंडी भी नहीं लगानी चाहिए जैसे की पाइलेट की बात्रूम की ऐसा करने से भी बच्चे पर दुश प्रभाव पड़ता है बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें धन्यवाद बंधों मूलों मूलों वाको हमαςुश रहीं का बलास